आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन जाने से पहले बिना सब्सक्राइब किए जाना मत। मैं आज हूँ पंजाब के एक तो बहुत ही खूबसूरत शहर में, जो है amritsar. amritsar बहुत सारी चीज़ों के लिए फेमस है, लेकिन मेनली जो तीन चीज़ के लिए टूरिस्ट यहाँ पे बहुत आती है वो है golden temple, Jallianwala Bagh and Wagah border. ये जो रास्ता आप लोग देख रहे हैं, ये जगह जलियांवाला बाग से golden temple तक ऐसा ही है। ये नो एंट्री रोड है और दोनों साइड बहुत सारे दुकान हैं जिसमें बहुत खूबसूरत खूबसूरत चीज़ें मिलती हैं। शॉपिंग तो आप लोग भरपूर कर सकते हैं। और मैं आगे बढ़ती हूँ। मैं सुबह सुबह निकल पड़ी हूँ golden temple के अंदर दर्शन के लिए और सुबह इतना शांत है यहाँ का माहौल, दुकान सारे खुल रहे हैं, अभी चाय का खुशबू आ रहा है और देखिए कितना शांत है यहाँ। तो अंदर जाने से पहले आप लोगों को जो शूज़ है वो डिपॉजिट करना पड़ेगा, वहाँ पे काउंटर्स है, वहाँ पे डिपॉजिट करके फिर अंदर जाइएगा। और सर ढक के जाना है, लेडीज़ जेंट्स हो या बच्चे हो, सबको सर ढकना मैंडेटरी है। तो अच्छे शुद्ध मन से जाइए और इस जगह का जो शांति है उसको महसूस कीजिए। और आगे देखिए, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। मेन मंदिर में हम लोग एंट्री कर रहे थे और बहुत लंबी लाइन लगती है, तो कोशिश कीजिएगा थोड़ा टाइम लेके जाने के लिए। ये गेट है अंदर जाने का। ये मेरा सेकंड टाइम है, मैं पहले भी एक बार जा चुकी हूँ golden temple. और जो लोग नए हैं, जो लोग टूरिस्ट हैं, जिन लोगों को थोड़ा बहुत रूल्स पता नहीं है यहाँ का, वो लोगों को गाइड करने के लिए यहाँ पे गार्ड्स है। तो गार्ड्स जैसे आप लोगों को इंस्ट्रक्शंस देते हैं वो आप लोग प्लीज़ फॉलो कीजिएगा, उन लोगों के साथ कोऑपरेट कीजिएगा। मैं शाम के टाइम पे भी गई थी और मैं रात को साढ़े दस बजे तक यहाँ पे रुकी थी। मन ही नहीं कर रहा था यहाँ से निकलने के लिए, लेकिन आ, मैं आप लोगों को ये ज़रूर बोलूँगी कि सुबह का माहौल और शाम का माहौल टोटली डिफरेंट होता है। यहाँ पे इतने सारे लोग आते हैं, शॉपिंग करते हैं, अंदर टेम्पल दर्शन के लिए आते हैं। तो आप लोग जो लोग जाएंगे ना, मैं तो रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज़ दोनों टाइम विजिट कीजिएगा। ये जब आप लोगों के आंखों के सामने दिखने को मिलती है ना, तो इसका कुछ फीलिंग्स अलग ही होता है। ये जो लोग वहाँ पे प्रेजेंट होता है ना, वो लोग ही फील कर सकते हैं। ये देखने के लिए मैं बार-बार जाना पसंद करूँगी। ये कुछ अलग ही रूप है, शाम को इसका रूप कुछ अलग ही होता है। मतलब इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है। बार-बार मैं यही मन में सोच रही थी कि इतना प्योर, इतना मतलब अच्छा लगेगा आपको, मतलब बस आप आप उसमें खो जाओगे, आपको निकलने का मन ही नहीं करेगा। मन करेगा कि बस वहीं पर ही बैठे रहे, वही उस जगह को फील करे। इतना इसमें शांति है, इतना प्योर है ये जगह, सच में मन खुश हो जाता है यहाँ पे जाके। ये प्रसाद है, आप लोगों को प्रसाद मिलेगी दर्शन के बाद। यहाँ पे बहुत बड़ा लंगर खाना है, आप लोग वहाँ पे जा सकते हो, वहाँ पे खाना खा सकते हो। और नेक्स्ट टाइम मैं जाऊँगी तो मैं पक्का से विज़िट करूँगी। इस बार तो मेरा लंगर में जाना हुआ नहीं। इनफैक्ट मैं पिछले बार भी आई थी तब भी मैं नहीं गई थी, क्योंकि बाहर ही कुछ प्लान्स होता है कि वो टाइम निकालना मुश्किल हो जाता है। लेकिन जितना टाइम मैं यहाँ पे रही हूँ मेरा मन खुश हो गया है, शांति मिली इतना, वो तो मतलब मैं आ, समझा ही नहीं सकती। लेकिन आप लोगों को मैं रिक्वेस्ट करूँगी डे नाइट दोनों टाइम विज़िट कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ मार्केट में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिलती है, आप लोग शॉपिंग कर सकते हो। मैंने भी जम के शॉपिंग किया है। तो मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगे तो like, share, comment and please subscribe कर दीजिएगा। मिलती हूँ मैं नई वीडियो में। Till then be happy, be positive and keep smiling.